हेलो फ्रेंट्स विल्कम टू माई चैनल पीकी कुमर्स शड़ी तू फ्रेंट्स पिछले वीडियो में हम लोग लेखांकन के अर्थ परिभास एवं बिसिस्ता के बारे में समझे थे अब हम लोग समझेंगे लेखांकन के सिधान्त यानि प्रिंसिपल्स ओफ एकाउंटिंग लेखांकन के सिधान्तू सिथात पर ये उन किरियासिल नियमों यों भीवारों से हैं जो लेखांकन की प्रकिरिया को अपनाये जाते हैं यानि कि लेखांकन के सिधान्तों सितात पर यह उन किरिया से नियमों यानि कि जो रूल्स होते हैं एकाउंटिंग के अंतरगत यानि कि जब हम लोग एकाउंट बनाते हैं ट्रैल बैलेंस बनाते हैं ट्रेडिंग एकाउंट प्रोपेट अनलोस एकाउंट बैलेंस इट बनात उसे ही लेखांकन के सिधान्त कहा जाता है यानि कि जो लेखांकन की प्रक्रियाय को अपनाती है अन्य सब्दों में अगर लेखांकन के सिधान्तों के अंतरगत लेखांकन के समस्त आवधारनाओं परंपराओं मानियताओं को समयलित किया जाता है अथार्थ लेखांकन के जो एक सामुहिक रूप होता है उसे क्या कहा जाता है लेखांकन के सिधान लेखांकन के सिधान तो कि कुछ महत्पन परिभासा हैं दी गई है जो कि इस्वरकार है तो अमेरीकन इंसिट्यूट ऑफ सर्टिफाइड सर्टिफाइड पब्लिक एकाउंटेंट्स के अनुसर क्या बताया गया सिधान सब्द का आसे समान्य विधी अथ्वा नियम से है यानि कि बताया जा रहा है कि लेखांकन से ऐसे या है कि जो लेखा तयार किया जाता है उस लेखा को बनाने कि जो समान्य विधी या नियम होते हैं जो कार्य मार्क दर्शन है तो सिवकार किया गया है त तथा जो बहवार ये आशरन का आधार है उसे ही क्या कहा जाता है लेखांकन का सिध्धान्त कहा जाता है अब जोनसन के according क्या बताया गया है समाने बोल्चाल में लेखांकन की Mाने अता है और नियम, लेखांकन के धंग, जो माने अताए हैं, नियम जो विधी, कार्य विधी का परियोग, जीम लेखांकन के जाते हैं इस लेखा को तयार करने में उसे ही क्या कहा जाता है तो उसे लेखांकन के सिधानत कहा जाता है अब हम लोग आगे समझेंगे कि लेखांकन के सिधानतों के महत तो क्या है तो फर्स नमबर पॉइंट क्या आता है विभीन वर्सों की आर्थिक इस्टिते का तुलनात तुलनात्मक अधियन यानि कि बहुत सारे वर्स यानि चार-पांच सालों दस साल ये सभी का तुलनात्मक अधियन किया जाता है कि चार-पांच सालों में किस सरह सी बेवसाय का इस्थिती रहा उसकी इस्थिती का तुलना किया जाता है और उसके हिसाब से बिजनस को आगे ब यानि जो मालिक होता है मालिक के द्वारा अपने वेपार के विभिन वर्सों के बेवशाइक परिनामों का तुलनात्मक अधियन किया जा सकता है और इस निसकर्स पर पहुंचा जा सकता है कि उसका वेपार प्रगति या उनति कर रहा है अथवा नहीं वही बात बताया गया है चुम मैं अभी आप लोगों को बताए कि चार-पांच साल पिछले वर्स की इस्तिती का तुलना करके जो बेपार के मालिक होते हैं वे उसका तुलना करके पता करते हैं कि किस तरह सी ये बेवसाई में प्रोफिट हुआ है या फिर लोस हुआ है उसी के अधार पर निसकर्स त सही आर्थिक इस्तिती का मुल्यांकन करता है यानि कि बेवसाई की जो आर्थिक इस्तिती होता है एकुरेट तरीके से अगर चल रहा होता है तो यही होता है कि ये बेवसाई की सही आर्थिक इस्तिती का मुल्यांकन कर देता है इन सिधानतों का पालन करके बेवसाई अपन दो को सही तरीके से लेखा जोखा करेगा तो एक सही डायरिक्सन पर चल जालेगा और एकुरेटढ तरीके से नेट प्रॉफिट जो होता है उससे प्राप्त कर पाएगा और जो आर겠습니다 स्थित्ती बैजनस से रहेगा उसका भी प्राप्त कर पाएगा जानखारी। इस परकार वा अपने बेवसाई की सफलता का मुल्यांकन कर लेता है। थर्ट नमबर पॉइंट क्या आता है वेपारी घटनाओं का विधीवत लेखांकन। लेखांकन की सिधानतों के द्वारा ही बेवसाई अपने बेवसाई में होने वाले लेंदेनों का विधीवत रुप से लेखा कर सकता है और आवसकता पढ़ने पर इन लेखों के विशय में आवसक सुचना प्राप्त करता है। नेक्ष्ट क्या आता है नेक्ष्ट पॉइंट में लेखांकन सुचनाओं के अर्थपूर्ण विश्वास्निय बनाता है। को अर्थपूर्ण समझने योग एवं विश्वसनिय तथा तुलनात्मक बनाते हैं नेक्ष्ट पॉइंट आता है पच्पात पूर्ण निसकर्सों पर रोक अगर पच्पात पूर्ण कोई निसकर्स अगर निकालता है तो इसके माध्यम से रोक लगाया जाता है लेखांकन कि लेखांकन की आवधारना है कौन-कौन सी है तो लेखांकन कुछ निस्चित सिधानतों पर आधारित होता है यानि कि कुछ निस्चित जो प्रिंसिपल्स होते हैं उसी पर आधारित होता तो निस्चित सिधानत कुछ आवधारनाओं पर आधारित होते हैं इन्हें आवध और लेखांकनंतों का निर्मान हुआ है और लेखांकन के कुछ महत्पुन आउधारना नेमंद प्रकाव्त पहला क्या आता है या आ अलग समस्ते हैं ब्योसाई के सभी वित्य वहवारों का लेखा ब्योसाई के पुस्तकों में लिखा जाता है यानि कि बिजनस रिलेटर जितनी भी जानकारी होती है उसे कोपी या कोई नौट में लिखा जाता है जिससे बाद में किसी तरह की कोई समस्या नहीं आती है इस को बेपार तक दाई तो माना जाता है बेपार के स्वामी के नीजी लेंदेनों का प्रिथक हिस्सा रखा जाता है यानि कि जो बिजनस के मालिक होते हैं उसका अगर कोई प्रसनल लेंदेन होता बिजनस से रिलेडेट तो उसका लेखा जोखा अलग डायरी में नोट किया जाता है यही कारण है कि बेपार के स्वामे जब कभी नीजी परियोग है तो बेपार से रोकड अत्वा माल अरहित करता है तब उनका लेखा अरन के रूप में किया जाता है यानि कि जौइंग के रूप में किया जाता है नेक्स नंबर पॉइंट क्या आता है सेकंड अधार्णा मुद्रा मापन किया होता मुद्रा मापन में लेखानकर के इस अवधारना के नुसर केवल उन्हीं तत्थिंग घटनाओं एवन मेली लेखा जाता है जिन का माप केवल इस्चित रुप से मुद्रा के रुप में किय सके मुद्रा मन मापन जा उसके जा सक yogh घटनाओं को इसमें नहीं लिखा जाता चाहे वे कितनी भी महत्पून क्यों नहों चालू बेवसाय अत्वा सतत बेवसाय की आवधारना इस आवधारना के अनुसार या माना जाता है कि बेवसाय भविश्य में अनन्त काल तक चलता रहेगा जब तक कि इसके विपरीत कोई प कुलना करने पर असपर्ष्ट हो जाता है यदि संभावी समापन के अधार पर बेवसाय संचालन का लेखांकन करें तो करमचारियों द्वारा अपनी सेवाएं अर्पित करना पूर्ति करताओं द्वारा वस्तूं वा सेवाओं की पूर्ति करना दथा अन्य बेवसायक उप चालू बेवसायक की आउधर्णा यानि कि जो करन्ट विजनस होती है उस पर इसका परियोग किया जाता है या आउधर्णा करता संपतियों का लेखांकन उसने मुल्य पर किया जाना चाहिए जिस मुल्य पर इसे प्राप्त किया गया थार्थ लागत मुल्य पर जैसे नेक् इस इधान पर आधारित है कि प्रतेक लेन देन के दो पच्छों ते हैं एक डेवीट और दूसरा क्रेडिट लेखांकन की इस आउधर्णा के नुसार बेशाय बहवार दो खातों को परभावित करता लेखांकन में उस बहवार के एक पच्छ को डेवीट तथा दूसरी हीं चलो इस विद्भावित करें कि तो आजके लेख इतना है फ्रिंड्स वमइध ही ये वीडियो आप लोगी लीकापे यूजफ पुल होगा अज चलो इतना है थाइंकर के उ झाल झाल झाल